Hey everyone, welcome back to our channel. आज हम बनाएंगे दिवाली स्पेशल बेहतरीन शक्करपारे। इसे कैसे बनाते हैं बहुत इजी तरीके से मैं बताऊंगी और ये ना ही बिगड़ेगा ना कुछ। कोई भी नया व्यूवर्स भी बना रहे होंगे ना तो बहुत अच्छी तरह से ये बनेगा, सॉफ्ट नहीं होगा ना ही टूटेगा, बहुत खस्ता और क्रिस्पी बनेगा। इसे आप एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं, डब्बे भर कर रखिए। दो कप के जगह चार कप बना लीजिए। ये शक्करपारा तो ज़्यादा ये दिवाली में बचता भी है, आजू बाजू को भी देते हैं। तो इस तरह आप ढेर सारा ये शक्करपारा बना कर रखिए, बहुत ही खस्ता बनकर रहेगा। एक महीने क्या दो महीने भी आप रख सकते हो, बहुत परफेक्ट बनेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये देखिए कितना क्रिस्पी कितना खस्ता बना है, आपको देखने पर ही मालूम पड़ता होगा और सुनाई दे रहा होगा कितना कैसे क्रिस्पी आवाज़। ठीक है, तो इस तरह मैं बनाई हूँ और आप भी बनाइएगा, बहुत इजी तरीके से भर भर के रखिएगा डब्बा भर कर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं बड़ा सा ऐसे परात ले ली हूँ। अब इसमें एक छलनी रख दी हूँ क्योंकि कोई भी अगर उसमें मतलब थोड़ा कीड़ा भी पड़ जाता है उसमें होगा तो निकल जाएगा। ठीक है, इसलिए मैं छान रही हूँ। कोई भी चीज़ आप छान कर बनाओगे तो अच्छा रहेगा। तो मैंने एक कप मैदा ले लिया है, अब दूसरा भी ले रही हूँ। तो आप मैदा भी एक कप मैदा और एक कप आटा भी, गेहूं का आटा भी ले सकते हो। मैं दो कप यहाँ पर दो कप मैदा ली हूँ और उसे पूरा ऐसे छान ली हूँ। तो प्योरिटी जो भी होगा सब निकल जाएगा। ठीक है, अच्छा वाला हमें मिल जाएगा, जो भी कंकड़ वगैरह होगा वो निकाल लेंगे। तो देखिए इस तरह, तो मैदा को तो छान कर ले ली हूँ। अब थोड़ा घी ले ली हूँ और उसे गर्म कर लूँगी। उससे पहले मैं इलायची पाउडर एक टीस्पून इलायची पाउडर डाल दूँगी और घी भी गर्म हो गया था तो अब इसमें पहले चार चम्मच घी डालकर देखेंगे। ठीक है, बाकी सबको फिर रख देंगे। तो देखिए तीन चम्मच, अभी चार चम्मच पूरा मैं डाल दी हूँ। और स्पून में आप मिक्स करना, हाथ में मिक्स करोगे तो थोड़ा तेल गरम रहता है ना, मुझे आदत है इसलिए मैं हाथ में ही थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का ऐसे सभी को मिक्स कर ली हूँ, तो ज़्यादा नहीं लगा। फिर कम पड़ रहा था, मतलब मुट्ठी ऐसे नहीं बन रहा था, तो फिर मैंने और दो चम्मच पूरा डाल दिया है। तो टोटल छः टेबल स्पून घी लगा है। ठीक है, एकदम खस्ता बनने के लिए गरम घी करके घी को थोड़ा गरम कर लेना, गुनगुना कर लेना, फिर डालना, तो बहुत अच्छा बनेगा, खस्ता बनेगा। तो अभी सभी को मैं मिक्स करके देख रही हूँ। पूरा ऐसे मुट्ठी करने पर मोयन अच्छे तरह से होना चाहिए, बनना चाहिए इसे लड्डू के तरह, टूटना नहीं चाहिए। ठीक है, तो सभी को पूरा मैं जितना भी घी बचा था और थोड़ा थोड़ा करके डाल रही हूँ। एक साथ डाल दोगे तो टूट जाएगा, जैसे हम शक्करपारा बनाते हैं तेल में छानोगे तो टूटने का डर रहता है। तो एकदम परफेक्ट तरीके से इस तरह से आप बनाइए तो तलते वक्त शक्करपारा टूटेगा नहीं, कुछ नहीं। तो देखिए अभी पूरा अच्छे से हो रहा है, मुट्ठी बंद रहा है ना, पूरा ऐसे लड्डू के तरह हो रहा है, तोड़ने पर ही टूट रहा है। तो ये परफेक्ट मोयन है। तो अभी मैं थोड़ा नमक मैं डाली हूँ, एक दो पिंच नमक डालती हूँ ताकि थोड़ा शक्कर का कॉम्बिनेशन अच्छा रहे, मेंटेन रहे, ठीक है। इसे आप स्किप कर सकते हो, लेकिन मैं डालती हूँ, बहुत अच्छा लगता है। ज़्यादा एकदम मीठा मीठा नहीं लगेगा, थोड़ा बैलेंस बनाकर रखना है मीठा का, ठीक है। और मैंने शक्कर भी डाल दिया है, एक कप मतलब थ्री फोर्थ कप मैंने शक्कर लिया है, ठीक है। जिसको ज़्यादा पसंद है एक कप शुगर पाउडर डाल सकते हो। मैंने मिश्री को लिया था पीस कर, उसमें थ्री फोर्थ कप मैंने मिश्री डाल दिया है, मिश्री का पाउडर या तो शुगर पाउडर भी डाल सकते हो। फिर थोड़ा इसे तलने के लिए फिर सभी को मिक्स कर देंगे। और तलने के लिए बोल रहे हैं, अभी तो तलना नहीं है, सॉरी मुंह से निकल गया। तो पूरा शुगर पाउडर डाल दी थी, पूरा मिक्स कर लिए हैं। फिर गर्म दूध को ठंडा करके थ्री फोर्थ कप मुझे दूध लगा है। इसे दूध से ही गूंथेंगे तो शक्करपारा बहुत टेस्टी बनेगा और इसे पूरा थिक गूंथना है, ठीक है, ज़्यादा एकदम सॉफ्ट नहीं कर देना। तो पंद्रह मिनट में ढक कर रख दी थी। फिर उसके बाद थोड़ा और मसल लेंगे तो एकदम चिकना हो जाएगा, अच्छा लगेगा। चार पीस मैं कर ली हूँ, आप दो पीस भी कर सकते हो। थोड़ा इसे अभी मैं लो फ्लेम में ऑयल भी गर्म करने के लिए बैठा दी हूँ। अब चकले बेलन के पास आ गई हूँ इसे बेलने के लिए। तो थिक करके इसे हम बेलेंगे। दो भाग कर लोगे तो क्या, बड़ा करके जब बेलोगे ना तो इसे पलटना नहीं, नहीं तो टूट जाएगा। तो मैं छोटा छोटा ऐसे करके बेल रही हूँ, तो इसे हम पलट भी सकते हैं। तो इतना मतलब थिक होना चाहिए, ज़्यादा भी इतना मोटा नहीं, ठीक है। तो इस तरह फिर आप नाइफ से कोई भी शेप दे सकते हो, चौकोन शेप या डायमंड का शेप, ठीक है, किसी भी तरह, या कोई डब्बे का ढक्कन रहता है तो उसमें भी आप गोल गोल ऐसे काट सकते हो। तो इस तरह से मैं की हूँ, बड़ा वाला स्केल होगा तो अच्छे से कट भी जाता, ठीक है। तो इस तरह आप बनाइए और बेखौफ होकर, मतलब डरना नहीं कि ये तलते वक्त फटेगा कि पिघल जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। एकदम परफेक्ट तरीका होगा, ये आप बना कर देखना, ठीक है। और सूजी वाला और किसी को नहीं आया होगा, लेकिन ये एकदम परफेक्ट है। आप कोई भी आंख बंद करके भी इसे बना सकते हो, परफेक्ट होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये एकदम बेहतरीन शक्करपारे आपके बनेंगे। दो डब्बा के तीन डब्बा भर कर रख लीजिए, बच्चे तो ज़्यादातर यही खाते हैं, खेल खेल कर आएंगे तो यही चाहिए उन्हें, या तो टिफ़िन में भी स्कूल ओपन होगा तो भी ये सब लेकर जाते हैं, टिफ़िन में भी सब अपने अपने घर में क्या बनाते हैं वो भी लेकर जाते हैं, बताते हैं। तो इस तरह से मैं पूरा देखिए पूरा एक दो बैच को मैं इस तरह से पूरा तल ली हूँ। और एक साथ पूरा काट लेना, फिर ऐसे जाली में ऐसे रखकर फिर तेल में डालोगे तो छींटे नहीं पड़ेंगे, अपने आप तेल में गर्म होकर ये एकदम अलग-अलग हो जाएगा। तो जैसे ही बबल्स बंद हो जाएंगे समझ जाने का दोनों तरफ से अच्छे से हो गया है। ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना, बना और भी रखने के बाद ये काला काला हो जाएगा, ज़्यादा डार्क ब्राउन हो जाएगा, इसलिए हल्का ब्राउन होगा और लो फ्लेम में ही इसको तलना है, ज़्यादा हाई फ्लेम करके नहीं तलना। पहले फ्लेम मतलब मीडियम करना, तेल गर्म हो जाएगा ना तो एकदम लो फ्लेम कर देना। फिर सबको ऐसे डालकर दस मिनट ऐसे पंद्रह मिनट एक एक बैच को तलने के लिए लगता है। एकदम लो फ्लेम में बराबर क्रीम कलर के तरह आएगा तो दोनों तरफ से अच्छे से मतलब ब्राउन हो जाएगा, ऐसे अलट पलट दोगे नहीं तो ऐसे हिलाते रहोगे तो आराम से हो जाएगा, कुछ टूटेगा नहीं, कुछ नहीं। तो पूरा मैं अच्छे से आपको बता रही हूँ। देखिए इस तरह पहले बेच में पूरा थोड़ा डार्क ब्राउन करके वो निकाली हूँ, अभी ये लाइट ब्राउन करके निकालूंगी। तो ये कच्चा नहीं लगेगा, कुछ नहीं, बस लो फ्लेम में आप करना। हाई फ्लेम करके तल लोगे तो ऊपर ऊपर से पूरा डार्क ब्राउन हो जाएगा, आपको लगेगा एकदम परफेक्ट है, लेकिन कच्चा रहेगा। इसलिए लो फ्लेम में आप करोगे तो खस्ता क्रिस्पी मस्त रहेगा, एकदम अच्छी तरह से पकेगा, परत दर परत ऐसा आएगा, बहुत खस्ता बनेगा, बहुत क्रिस्पी बनेगा। आप इससे और भी मोटा भी बेल सकते हो। तो इस तरह आप बनाइए, दो कप के जगह चार कप बनाकर, ज़्यादा बनाकर इसे रखिए, बहुत अच्छा लगेगा। तो ये मैं बता रही हूँ, देखिए लाइट, एक लाइट कलर का की हूँ, एक डार्क कलर का मैं तल कर निकाली हूँ। तो इस तरह आपको ऐसे लग रहा होगा, दो तीन बैच, अभी दो बैच मैं कर ली हूँ, ऐसे जाली में रखकर पूरा तेल में डाल रही हूँ, नहीं तो एक एक डालोगे तो तेल के छींटे भी गिरेंगे, किसी को नहीं आएगा, गरम तेल हाथ में गिर जाएगा। तो इसी जाली में रखकर, छलनी में रखकर डाल देना, तो पूरा अलग-अलग सब हो जाएगा थोड़ी देर के बाद। आपको लग रहा होगा अभी जॉइंट है, नहीं, थोड़ा आराम से ये गर्म हो जाएगा ना, पाँच मिनट के बाद सब अलग-अलग ये हो जाता है। इसे आप मतलब बेखौफ होकर बिना डरे आप इसे बना सकते हो। और ज़्यादातर ये करंजा मतलब बनता है और ये शक्करपारे बनते हैं। तो इस तरह से आप बनाइए। मैदा अगर नहीं चाहते हो, मैदा के जगह आप आटे से भी बना सकते हो, लेकिन वही टेस्ट आएगा और बहुत मस्त बनेगा। इस तरह से आप बनाइए। एक साथ डालकर अगर मिक्सी में सब पीस कर ऐसे बनाते हो तो किसका नरम हो जाता है, किसको बराबर मेजरमेंट नहीं पता रहेगा। तो मैं मेजरमेंट ये लिख कर दे दूँगी, एकदम परफेक्ट बना है। इस तरह से आप बनाइए, आपका एकदम मस्त बनेगा। शक्करपारे बिल्कुल ख़राब नहीं होगा, परफेक्ट बनेगा। ठीक है, ये मेरी गारंटी हंड्रेड परसेंट बहुत मस्त बने हैं फ्रेंड्स। आप इसी तरह से ढेर सारा बनाइए और दिवाली एंजॉय करिए। ठीक है, तो देखिए लास्ट का बेच मैं इसी में चकले में रखकर एक एक अभी हाथ से डालकर भी बता रही हूँ कि अगर आपको जो जाली में रखकर, छलनी में रखकर डालने नहीं आएगा तो इस तरह एक एक आप हाथ से भी कढ़ाई के किनारे ऐसे आप डाल सकते हो, तो छींटे, तेल के छींटे नहीं गिरेंगे और अच्छे से हो जाएंगे। फिर थोड़ी देर के बाद ये तेल को हिलाते रहना, नहीं तो थोड़े से पेचुला से जो पलट देना, तो मस्त हो जाता है, दोनों तरफ से अच्छे से ब्राउन ब्राउन हो जाएंगे। तो मैंने तेल डालकर मतलब तलने के लिए तेल ली हूँ, आप घी भी ले सकते हो। मोयन में घी डाली थी, उसके जगह पर भी आप ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन घी डालकर मोयन करने से खस्ता रहेगा और बहुत दिनों तक रहेगा और स्मेल नहीं आएगी। घी और जो दूध गरम करके डालते हैं तो ये शक्करपारा बहुत ही टेस्टी बनता है।
ठीक है, ऐसे ऐसा लगता है कि मावा हम खा रहे हैं, मावा का शक्कर पारे ऐसा बनेगा, बहुत मस्त लगेगी। आप बना कर देखना, बिस्किट से भी डबल लगेगा। तो इस तरह मैंने सारा बना लिया है, तल कर निकाल ली हूँ और जालीदार बर्तन में ही रखना, तो उसको हवा लगकर वो ठंडा होकर क्रिस्पी बनेगा। आप कोई भी बर्तन में से रख दोगे तो सैगी हो जाएगा, उसको जालीदार बर्तन में रखोगे तो हवा लगता रहेगा, थोड़ी देर के बाद ठंडा हो जाएगा तो परफेक्ट खस्ता हो जाएगा। लाइक करना।